हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज फिर से आ गई हूँ आप सभी के बीच एक वीडियो लेकर। तो आज मैं अन्नकूट की रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ, जो कि गोवर्धन पर बनता है हर घर में। तो यहाँ पर मैंने 20 से 21 सब्जियों से इस अन्नकूट को तैयार किया है और ये किस तरीके से मैंने बनाया है वो इसी की रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो यहाँ पर मैंने देखिए सबसे पहले पपीता ले लिया है, ये ले लिया गंवार की फली, मूली ले ली है, लौकी ले ली है, कुंदरू, सिंगाड़े, हरी मिर्च, ये शिमला मिर्च, ये सेम की फली, ये गाजर, ये टमाटर, ये परमल, ये बीन्स, ये पेठा, ये पत्ता गोभी, ये फूल गोभी, ये आलू, ये मेथी। तो यहाँ पर मैंने ये सारी सब्जियाँ ले ली हैं और भी मैं आपको दिखा दूँगी मैंने क्या सब्जियाँ इसमें यूज की हैं। ये ले लिए मैंने हरी मटर और ये ले लिया है पनीर। तो लगभग मेरी 20 से 21 सब्जियां हैं ये। अन्नकूट में देखिए जितनी हो सके उतनी ज़्यादा से ज़्यादा सब्जियां डालते हैं। तो यहाँ पर मैंने 21 सब्जियों को यूज किया है। तो ये देखिए मैंने बिल्कुल बारीक बारीक सारी सब्जियों को काट लिया है। यहाँ पर काटते टाइम भी ये ध्यान रखना है कि कौन सी सब्जी अलग काटनी है, कौन सी साथ काटनी है। तो मैंने आलू, टमाटर, शिमला मिर्च और मेथी को अलग अलग करके काटा है, क्योंकि कुछ सब्जियाँ ऐसी होती हैं कि जो पहले गल जाती हैं और कुछ बाद में पकती हैं, तो इसीलिए यहाँ पर मैंने शिमला मिर्च को बिल्कुल अलग काट लिया है। गोभी को मैंने गर्म पानी में भिगो कर रख दिया था। इस तरीके से सारी सब्जियों का ध्यान रखना है। तो कढ़ाई में मैंने चढ़ा दिया सरसों का तेल। आज मैंने यहाँ पर कोई थोड़ी सी बड़ी सी कढ़ाई ली है क्योंकि मैं अन्नकूट बना रही हूँ, तो अन्नकूट का प्रसाद थोड़ा ज़्यादा बनाया जाता है। तो यहाँ पर मैंने तेज पत्ता ले लिया है, करी पत्ता ले लिया है, मेथी दाना ले लिया है, थोड़ा सा ले लिया है जीरा और दो साबुत लाल मिर्च को छोटे छोटे पीस में तोड़कर डाल लिया है। तो इसे फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पर ये सामान लिया है। अब जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो सबसे पहले हम ये सारा सामान इसमें डाल देंगे। चटकने के बाद इसमें डाल देंगे हम सबसे पहले आलू। तो यहाँ पर मैंने आलू डाल दिए हैं। अब अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे क्योंकि आलू को पकने में ज़्यादा टाइम लगता है, इसलिए सबसे पहले मैंने आलू डाल दिए हैं। देखिए मैंने सारी सब्जियों को बिल्कुल बारीक बारीक काटा है, इसीलिए अन्नकूट का प्रसाद बिल्कुल बारीक बारीक सब्जियाँ काटेंगे तो बहुत ही अच्छा बनता है। यहाँ पर मैंने डाल दिया है नमक। अब इसमें हम मसाले ऐड कर लेंगे, हल्दी, सब्जियाँ, सब्जियों के अकॉर्डिंग ही आपको मसाले डालने हैं। इसमें डाल दिया मैंने धनिया, धनिया पाउडर थोड़ा ज़्यादा सा डाल लीजिएगा। यहाँ पर मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी है, थोड़ी सी हींग डाल दी है। अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे।
यहाँ पर डाल दिया मैंने मिक्स करने के बाद अच्छे से टमाटर। अब टमाटर को अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर देंगे और उसके बाद हम इसमें अपनी कटी हुई गोभी डाल देंगे। यहाँ पर गोभी को देखिए मैंने काटने के बाद गर्म पानी में कुछ टाइम के लिए भिगो कर रख दिया था। अब अच्छे से चलाते हुए गोभी भी मिक्स हो गई है तो इसमें डाल देंगे हम अपनी कटी हुई सारी सब्जियाँ। तो यहाँ पर मैं अपनी सारी सब्जियाँ इसी तरीके से धीरे धीरे करके डाल दूँगी। ये देखिए, यहाँ पर मैंने सारी सब्ज़ी को डाल दिया है। डालने के बाद अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें डाल देंगे अपनी हरी मटर। यहाँ पर देखिए मैंने सफ़ल मटर का यूज़ किया है। इसे अच्छे से धोकर मैंने इसे डाला है। आप चाहें तो हरी मटर भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें मैंने डाल दिया कटी हुई शिमला मिर्च। अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे और लास्ट में डाल देंगे इसमें मेथी कटी हुई। तो सब्जियों को इस तरीके से डालें जिस तरीके से कि जैसे कोई सब्ज़ी जल्दी पक जाती है तो उसे लास्ट में डालना है और कोई सब्ज़ी जो सब्ज़ी ज़्यादा टाइम में पकती है तो उसे स्टार्टिंग में डालना है। सब्जियों को ध्यान में रखते हुए डालना है जिससे कि हमारी अन्नकूट जो है वो घुटे नहीं और अच्छी खिली खिली बने। आप एक बार इस तरीके से अन्नकूट बनाकर देखिएगा, आपको खाने में बेहद स्वाद लगेगी। तो ये देखिए, अब अच्छे से ये मिक्स हो गई है तो इसे कुछ टाइम के लिए ढककर हम पकने देंगे। लगभग पाँच से दस मिनट मीडियम फ्लेम करके इसको पकने देंगे। तो अब यहाँ पर मैं इस पर ढक दूँगी एक बर्तन और पाँच से दस मिनट के लिए इसे मीडियम फ्लेम पर पकने दूँगी। पाँच से दस मिनट के बाद बर्तन हटाकर हम देखेंगे और सब्ज़ी को अच्छे से मिक्स करेंगे। सब्ज़ी इतनी बारीक कटी हुई होती है कि इसे पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। दस से पंद्रह मिनट में ये तैयार हो जाती है। अब ये देखिए अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर हमारी सब्ज़ी तैयार हो गई है। तो यहाँ पर डाल दिया मैंने अमचूर पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। सब्ज़ी तैयार होने के बाद ये दो मसाले डाल देने हैं, चलाते हुए मिक्स करने हैं। तो अब ये हमारा गर्मा गर्म अन्नकूट का प्रसाद तैयार हो गया है। देखिए कितना अच्छा प्रसाद हमारा तैयार हुआ है। जब प्रसाद तैयार हो जाएगा तो उसमें डाल देंगे हम ये कटा हुआ पनीर। पनीर को भी मैंने बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है। अच्छे से चल, डाल के चलाते हुए मिक्स करेंगे और सबसे लास्ट में डाल देंगे इसमें हरा धनिया। तो एक अच्छी खुशबू के साथ हमारा अन्नकूट तैयार हो गया है। हर साल गोवर्धन की पूजा में अन्नकूट का प्रसाद ज़रूर बनाया जाता है। तो आप सभी भी ट्राई कीजिएगा इस तरीके से अन्नकूट का प्रसाद बनाने की। और आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो, नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.